चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। कुछ बुक ऐप है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इकोनॉमिक्स को अच्छे से समझना चाहते हैं तो इन पर अच्छी पकड़ होनी चाहिए। ओके, देखिए अगर आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे या फिर आपने बजट पढ़ा होगा, इकोनॉमिक सर्वे पढ़ा होगा, इस तरह की चीज़ें अगर आप पढ़ने में इंटरेस्ट रखते हैं तो आपको ये टर्म्स हैं जनरली आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। अगर आप इनके बीच में जो थिक लाइन होती है वो नहीं समझ पाएंगे तो क्वेश्चन की डिमांड भी नहीं समझ पाएंगे और क्वेश्चन को गलत कर देंगे। इसीलिए आपको पेपर हॉल में तो लगेगा कि मैंने बहुत सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, लेकिन जब आप मिलाते हैं तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। वो क्यों हो जाते हैं? वो इसी वजह से हो जाते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और मैं जो भी क्वेश्चन करता हूँ उसे कमेंट बॉक्स में बताइए। ओके, जिससे क्या होगा, एक तरह से मुझे पता चल पाएगा कौन लोग अभी वीडियो देख रहे हैं, उन्हीं को मैं ज़्यादा सपोर्ट करता हूँ, जैसे कि आप लोग जानते हैं, क्योंकि ऐसे मैं हर किसी को सपोर्ट नहीं कर सकता अगर ज़्यादा लोग हो गए तो। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इन जो सारे टर्म्स है, जैसे कि इकोनॉमिक ग्रोथ हो गया, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गया, इंक्लूसिव डेवलपमेंट हो गया और सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो गया। इन सारे डेवलपमेंट के बारे में बताऊंगा। साथ में अगर आप यहाँ पर देखेंगे, देखिए मैं सारी बेसिक चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लियर करता हूँ। जैसे लास्ट वीडियो जिन लोगों ने देखी है वो लोग समझ के होंगे, जिन लोगों ने नहीं देखे हैं वो लोग जा करके देख लें इस वीडियो के बाद में। पहले आप इसको देख लीजिए कंप्लीट, फिर उसको देख लीजिए। ओके, ये सेकंड है हमारी जो इकोनॉमिक्स की लेक्चर नंबर सेकंड है। देखिए अगर आप इसमें अच्छे से देखेंगे तो आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, जैसे कि यहाँ पर विकास, ओके विकास यहाँ भी आपको देखने को मिलेगा, विकास विकास। तो ये विकास बार बार वर्ड आ रहे हैं। पहले मैं आपको इस विकास के बारे में बताता हूँ, जिससे अगर आप इस विकास को अच्छे से समझ गए फिर इसके आगे कुछ भी जुड़ जाता है, जैसे कि आर्थिक विकास हो गया, समावेशी विकास हो गया, सतत विकास हो गया, या फिर इसी तरह सामाजिक विकास हो गया, राजनीतिक विकास हो गया, सांस्कृतिक विकास हो गया। यानी कि विकास के आगे कुछ भी वर्ड जुड़ जाता है। अगर आपने उसको नहीं भी पढ़ा है और क्वेश्चन आ गया उससे तो आप आराम से लगा सकते हैं। तो पहले हम इस विकास को समझते हैं कि आखिर ये विकास क्या है। चलिए हम लोग देखते हैं विकास क्या है। ओके, देखिए विकास है, इसको इंग्लिश में कहते हैं डेवलपमेंट। देखिए मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको पढ़ाता हूँ क्योंकि दोनों के स्टूडेंट है मेरे पास, तो इसलिए। ओके, देखिए अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि विकास क्या है, देखिए अगर पढ़ने का बहुत अच्छा तरीका है कि आप उसे इंटरेक्शन करिए। मैं आपसे पूछता हूँ विकास क्या है तो आप उसे बोलिए, अगर कोई पास में है तो मन में बोलिए। इसीलिए कोशिश करिए कि आप एक रूम में पढ़ें। ओके, जिससे मैं पूछता हूँ कि विकास क्या है तो आप बोलने की कोशिश किए कीजिए। ओके, तो मैं आपसे पूछता हूँ विकास क्या है, डेवलपमेंट क्या है। तो डेवलपमेंट क्या है, एक परिवर्तन का प्रारूप है, यानी कि कोई भी अवस्था होती है वो चेंज होते होते एक ऐसी अवस्था में पहुंच जाती है कि हम उसको डेवलपमेंट का नाम दे देते हैं। लेकिन ये परिवर्तन कैसा होता है, सकारात्मक होता है। ओके, तो मैं आपसे पूछता हूँ कि विकास क्या है, तो आपको बोलना है विकास एक परिवर्तन का प्रारूप है। ओके, लेकिन एक कैसा परिवर्तन होना चाहिए, एक सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव चेंज होना चाहिए। ओके, सकारात्मक परिवर्तन होगा तब हम उसे क्या कहेंगे, विकास कहेंगे। लेकिन इसमें मूल्य निहित होता है, इसमें वैल्यू होती है वो भी ऐड होती है। ओके, देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के रूप में समझाऊं तो जैसे कोई यहाँ पर ये अवस्था है, ओके, ये अवस्था इस तरह से परिवर्तित होती गई, और मानते हैं इस अवस्था के बाद में हमने इसको क्या नाम दिया, डेवलपमेंट का नाम दिया। ओके, इसको क्या नाम दिया, डेवलपमेंट का। अब देखिए मैं यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से एग्जाम्पल के रूप में समझाता हूँ। ये देखिए काफ़ी फनी तरीका है, लेकिन मैं आपको इस तरह से समझाऊँ कि आप इस डेवलपमेंट के बारे में कभी भी नहीं भूलने वाले। अगर आपको कोई सोते से भी उठा के पूछेगा कि डेवलपमेंट क्या है तो आप आराम से बता देंगे। ओके, तो देखिए Economics काफ़ी बोरिंग सब्जेक्ट है, इसको मैं काफ़ी इंटरेस्टिंग बनाने वाला हूँ। देखिए मान लीजिए ये आप हैं, ओके, ये एक पप्पू टाइप के लोग हैं जो काफ़ी एकदम सिंपल है, एकदम नॉर्मल मैन है। हो सकता है इसने बाद में अपने ऊपर काफ़ी वर्क किया, वर्क करके ऐसा एकदम स्मार्ट बंदा बन गया। ओके, इस तरह से क्या हुआ, परिवर्तन हुआ, इसके अंदर वैल्यू ऐड हो गई। तो ये क्या था, ये नॉर्मल मैन से एक एडवांस व्यक्ति में कन्वर्ट हो गया। तो ये क्या है, ये भी एक तरह का परिवर्तन है। ओके, ये क्या है, एक तरह का परिवर्तन है, लेकिन एक ऐसा परिवर्तन है, ये सकारात्मक परिवर्तन है, पॉजिटिव चेंज है ना, क्योंकि ये पहले तो नॉर्मल था, नॉर्मल से ये एडवांस बन गया। तो ये क्या है, क्या किस तरह का परिवर्तन है, ये सकारात्मक है, पॉजिटिव है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है ये नॉर्मल मैन था, ये इस तरह का भी हो सकता था, ये जैसे कि आपने कई बार देखा होगा रोडों पर ऐसे लोगों को। तो पहले तो इसकी कंडीशन थोड़ी तो ठीक थी इससे, हो सकता है बाद में पागल व्यक्ति बन जाता। तो ये भी क्या है, एक नॉर्मल मैन से एक पागल व्यक्ति में परिवर्तित हो गया, तो ये भी अवस्था क्या है, परिवर्तन की अवस्था है, क्योंकि ये पहले तो ठीक था, उससे ज़्यादा इसकी स्थिति खराब हो गई। तो ये कैसा परिवर्तन है, लेकिन ये नकारात्मक परिवर्तन है, नेगेटिव चेंज है। जो नकारात्मक परिवर्तन होता है, क्या हम इसको डेवलपमेंट बोल सकते हैं? नहीं, इसको हम विकास नहीं बोलेंगे। हम विकास किसे बोलेंगे, इसको। ओके, इसको हम बोलेंगे क्यों, क्योंकि ये हम विकास उसी को बोलते हैं जो पॉजिटिव होता है। अब आप यहाँ पर कॉमन सेंस लगाइए, हम क्या इसको डेवलपमेंट बोलेंगे, इसको विकास बोलेंगे? नहीं, विकास किसको बोलेंगे, इसको ही बोलेंगे। ओके, एक एग्जांपल मैं आपको और दिखाता हूँ, इसको क्लियर कर देता हूँ पहले, जिससे आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। देखिए मानते हैं एक ही नॉर्मल प्लेस था पहले, ओके, नेचुरल प्लेस था ये, इस तरह का। ये हो सकता है एक बंजर भूमि में क्या हो गया, परिवर्तित हो गया। ओके, क्या हो गया, बंजर भूमि में परिवर्तित हो गया। तो ये भी क्या है, एक तरह का चेंज है, लेकिन ये कैसा है, नकारात्मक है। क्यों, पहले तो ये आप देख सकते हैं हरी भरी जगह थी, एक बंजर भूमि में कन्वर्ट हो गई तो, लेकिन एक फिर ये कैसा चेंज था, ये नकारात्मक चेंज है। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एक नॉर्मल जगह थी, प्राकृतिक जगह थी, इसको हमने विकास किया, मतलब इसमें हमने बहुत सारी एक्स्ट्रा फैसिलिटी ऐड की, इसमें हमने एनवायरनमेंट को भी ध्यान रखा और अपनी सारी जो सुविधाएं थी उनको भी डेवलप किया। ओके, तो ये भी क्या था, हमने क्या किया, इसमें परिवर्तन किया। ये भी क्या किया हमने, इसमें परिवर्तन किया, लेकिन ये कैसा परिवर्तन है, ये सकारात्मक परिवर्तन है, इसीलिए हम इसको क्या बोलेंगे, डेवलपमेंट बोलेंगे। हम इसको डेवलपमेंट नहीं बोल सकते हैं, इसको हम विकास नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि पहले तो स्थिति इसकी ठीक थी ना, इससे इसकी बेकार होगी। तो आप इन दोनों एग्जाम्पल में से कोई भी ध्यान रख सकते हैं और विकास को आराम से बता सकते हैं। अब मैं आपसे पूछता हूँ कि विकास क्या है, तो आप कहेंगे विकास क्या है, विकास एक परिवर्तन है, लेकिन वो कैसा परिवर्तन होना चाहिए, सकारात्मक होना चाहिए। तो आ-, आपको सिंपली कहना है सकारात्मक परिवर्तन को ही हम विकास कहते हैं, और इसमें मूल्य निहित होते हैं, यानी कि इसमें वैल्यू भी ऐड होती है। ओके, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट। देखिए मैं सारी चीज़ें आपकी वन बाई वन करके इतनी क्लियर कर देता हूँ एक स्टोरी के फॉर्म में, जिससे आप कभी भी भूलने वाले नहीं। आप लाइफ में आपसे कोई भी पूछेगा विकास के बारे में तो आप सोते हुए भी बता देंगे। ओके, तो इसी तरह से आपको पूरा economics है वो, अगर आप कोई सो रहा है, आप सो रहे हो और आपसे उठा करके कोई पूछता है कि चलिए मुझे economics पढ़ा दीजिए, आप कहेंगे चलिए कॉपी पेन लेके आइए मैं पढ़ाता हूँ। ओके, इस तरह से मैं आपको ट्रेंड करने वाला हूँ यहाँ पर। चलिए हम लोग देखते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में। देखिए इकोनॉमिक ग्रोथ होती है उसको हम बोलते हैं आर्थिक समृद्धि। ओके, और इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है इसको हम हिंदी में बोलते हैं आर्थिक विकास। ओके, देखिए आर्थिक समृद्धि होती है, ये किस तरह का अप्रोच है, ये मात्रात्मक अप्रोच है, ये मात्रात्मक अप्रोच है जो क्वांटिटेटिव होता है। क्वांटिटेटिव का मतलब होता है मात्रात्मक और क्वालिटेटिव का मतलब होता है गुणात्मक। देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों यहाँ, यहाँ पर आप ध्यान रखिए। जैसे कभी क्या, कभी कभार क्या होता है, अगर आप हिंदी में भी तैयारी कर रहे हैं लेकिन वो इंग्लिश को ही क्या करते हैं देवनागरी में कन्वर्ट करके दे देते हैं, ट्रांसलेट करके दे देते हैं, तो आपको दोनों ही देख करके चलना है। ओके, तो देखिए मात्रात्मक का मतलब क्या है, इसमें सिर्फ मात्रा बढ़ती है, यानी कि इसमें केवल क्वांटिटी बढ़ती है, जैसे नंबर बढ़ते हैं, ऐसे 100 से हो गया 200, 200 से 300, 250, कुछ भी ऐसे नंबर बढ़ते हैं सिर्फ। ओके, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें नंबर तो बढ़ते हैं, ऐसे 100 से 200 होता है, 200 से 250 होता है, 250 से 300 होता है, इस तरह से इसमें नंबर तो बढ़ते हैं, लेकिन नंबर बढ़ने के साथ में इसमें एक चीज़ और ऐड कर दी जाती है। इसमें देखा जाता है ये नंबर ऐड हो रहे हैं, जो नंबर बढ़ रहे हैं, क्या ये एक जगह से बढ़ रहे हैं या सभी से। अब देखिए मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ इसका मतलब क्या हुआ। अगर किसी देश की, देखिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल लीजिए, हम लोग 2019 लेते हैं, 2019 में जीडीपी लेते हैं, किसी देश की जीडीपी 100 रुपये थी। ओके, ये फिर 2020 में 2020 में ये जीडीपी थी ये दो सौ रुपये हो गई। ओके, इसी तरह 2021 में जो जीडीपी थी ये क्या हो गई, ये ढाई सौ रुपये हो गई मान लीजिए। ओके, तो हम इसे क्या बोलेंगे, इसको हम इकोनॉमिक ग्रोथ बोलेंगे। क्यों? क्योंकि जीडीपी देखिए हर ईयर एवरी ईयर क्या हो रही है, बढ़ रही है, सौ से दो सौ हुई, दो सौ से ढाई सौ हुई, तो हम इसे क्या बोलेंगे, इकोनॉमिक ग्रोथ बोलेंगे। ओके, लेकिन अगर क्या हो, अगर ये प्रॉफिट है, प्रॉफिट अगर सभी को मिल रहा है, जैसे कि हम जानते हैं गरीब लोग हैं, गरीब लोग हैं, अमीर लोग हैं और स्त्री है, पुरुष है, इस तरह हमारे, हम जानते हैं हमारे जो देश है वो कई भागों में बटा हुआ है। तो अगर इसका लाभ सभी को मिल रहा है तब हम इसे कहेंगे डेवलपमेंट, यानी कि विकास। ओके, तो हम देखिए विकास में क्या चीज़ ऐड कर देते हैं, इसमें हम ऐड कर देते हैं कि हम प्रॉफिट शेयरिंग में देखते हैं। प्रॉफिट शेयरिंग का मतलब क्या है कि लाभ का जो वितरण है, जो वितरण है वो सबको मिल रहा है कि नहीं। ओके, वितरण सब में हो रहा है नहीं हो रहा है, तो अगर सब में हो रहा है तो हम इसे डेवलपमेंट कहेंगे, और केवल लाभ एक वर्ग का ही बढ़ रहा है तो हम उसे क्या कहेंगे, इकोनॉमिक ग्रोथ बोलेंगे। देखिए ये चीज़ है का, काफ़ी आपको कॉम्प्लिकेटेड लगी होगी, अब मैं आपको इतना इजी तरह से समझाता हूँ कि आप इसको कभी भी नहीं भूलेंगे। अब मान लीजिए आपकी फैमिली है, ओके, आपकी फैमिली में फाइव मेंबर हैं, ओके, आपकी फैमिली में फाइव मेंबर हैं, ओके। अब देखिए आपकी फैमिली में फाइव मेंबर हैं और सबकी इनकम क्या है, सौ रुपये है। मान लीजिए आपकी जो फैमिली इनकम है वो कितने रुपए है, सौ रुपये है। अब ऐसा मत बोलिएगा कि हमारी फैमिली की इनकम सौ रुपये नहीं है, इससे ज़्यादा है। हम यहाँ पर केवल एक एग्जाम्पल ले रहे हैं। ध्यान से सुनिए दोस्तों, क्योंकि आप इसको अच्छे से सुनेंगे तभी आप इसको अच्छे से क्लियर कर पाएंगे। आपकी फैमिली में फाइव मेंबर हैं और आपकी जो इनकम है फैमिली मेम्बर की वो सौ रुपये है, और ये कब की बात है, दो हज़ार उन्नीस की। ओके, अब हम बात करते हैं दो हज़ार बीस में आपकी फैमिली में मेंबर कितने हैं, फाइव ही मेंबर हैं। ओके, और इसमें क्या हुआ, दो सौ रुपये आपके फैमिली मेम्बर की इनकम हो गई, यानी कि आपकी जो फैमिली इनकम है वो दो सौ रुपये हो गई। लेकिन क्या हुआ इसमें, जो आपके चार लोग थे, चार मेंबर थे, इनकी आज भी इनकम उतनी ही है, अस्सी रुपये है टोटल। लेकिन क्या हुआ, सिर्फ एक मेंबर था, एक मेंबर था, उनकी इनकम एक सौ बीस रुपये हो गई थी। ओके, उनकी इनकम एक सौ बीस रुपये हो गई थी, इसलिए टोटल आ रहा था वो दो सौ रुपये आ रहा था। तो हम इसको क्या डेवलपमेंट बोलेंगे? नहीं, हम इसको डेवलपमेंट नहीं बोलेंगे। इसको हम इस कंडीशन को क्या बोलेंगे, ये दूसरी वाली कंडीशन है, इस कंडीशन को हम बोलेंगे इकोनॉमिक ग्रोथ। ओके, इसको बोलेंगे इकोनॉमिक ग्रोथ, क्योंकि इसका जो लाभ है, देखिए नंबर तो बड़ा था, सौ से दो सौ हो गया, लेकिन ये लाभ क्या सबको मिला? इन चार मेंबर को तो लाभ मिला ही नहीं, केवल एक मेंबर की ही तो जो इनकम थी वो बढ़ गई थी, इसलिए जो टोटल अमाउंट था वो भी बढ़ गया था। तो इसको हम क्या बोलेंगे, केवल इकोनॉमिक ग्रोथ बोलेंगे। लेकिन दूसरी कंडीशन हम देखते हैं, ओके, सेकंड कंडीशन देखते हैं। 2020 में अगर ऐसा होता कि जो फाइव मेंबर थे, जो इनकम थी वो आपकी दो सौ ही रुपये रहती, लेकिन क्या होता, सभी की इनकम बढ़ जाती, ओके, सभी की इनकम बराबर बराबर बढ़ती, जैसे इन चार मेंबर थे इनकी भी उतनी ही इनकम बढ़ती, इतनी ही इनकम इनकी बढ़ती, फिर टोटल अमाउंट दो सौ रुपये होता, तब हम इस कंडीशन में क्या बोलेंगे, तब हम इसे बोलेंगे इकोनॉमिक डेवलपमेंट। ओके, इसको क्या बोलेंगे, इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो आप लोग समझ गए इकोनॉमिक डेवलपमेंट हम किसे बोलेंगे और इकोनॉमिक ग्रोथ किसे बोलेंगे। जब इसका लाभ सभी को हो, जब सभी को इसका लाभ होगा तब हम इसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट यानी कि आर्थिक विकास बोलेंगे। लेकिन इसका लाभ केवल एक वर्ग को हो और इससे जो हमारे नंबर्स हैं वो बढ़ रहे हैं तो हम इसे इकोनॉमिक ग्रोथ बोलेंगे। ओके, तो आप यहाँ पर समझ गए होंगे। इसी तरह तो क्या होता है, जब हमारे देश की जीडीपी बढ़ती रहती है, ओके, पर ईयर बढ़ती है, तो क्या कहते हैं हम इसे, कहते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ। लेकिन हम फिर दूसरी तरफ देखते हैं कि जो हमारी जीडीपी बढ़ रही है, जो हमारी जीडीपी बढ़ रही है और इस जीडीपी में सभी का योगदान है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं गरीब लोगों का, मध्यम वर्ग का, अमीर लोगों का, इन सभी को अगर इसका लाभ मिल रहा है तो हम इसे क्या बोलेंगे, इकोनॉमिक डेवलपमेंट बोलेंगे। इकोनॉमिक डेवलपमेंट है यानी कि इसमें देखा जाता है जो प्रॉफिट है यानी कि जो लाभ है उसका वितरण सभी को हो रहा है क्या, और इसमें देखा जाता है जीवन स्तर में सुधार से। ओके, जीवन स्तर में सुधार हो रहा है तो इसका मतलब है कि वो देश है वहाँ आर्थिक विकास हो रहा है, ना केवल आर्थिक समृद्धि वहाँ पर। ओके, तो देखिए यहाँ पर एक चीज आपको समझ में आई होगी, देखिए आर्थिक समृद्धि यहाँ पर भी है क्योंकि यहाँ पर भी नंबर बढ़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर एक चीज सिर्फ ऐड हो गई, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भी नंबर बढ़ रहे हैं लेकिन वो चीज यहाँ पर ऐड नहीं है। ओके, तो केवल नंबर बढ़े। देखिए अब मैं आपसे पूछता हूँ इकोनॉमिक ग्रोथ किसे बोलेंगे, तो आप कहेंगे जब केवल उत्पादन बढ़ता है तब हम उसे क्या बोलते हैं, आर्थिक समृद्धि बोलते हैं। लेकिन ये उत्पादन बढ़ता है और इसमें सभी का जो भागीदारी हो, जैसे कि मध्यम वर्ग हो गया, उच्च वर्ग हो गया, इसके साथ में महिलाएं हो गई, पुरुष हो गए, इन सबकी इसमें भागीदारी होती है, सबको इसमें लाभ का वितरण समान होता है, तब हम इसे क्या कहेंगे, आर्थिक विकास कहेंगे। ओके, तो आप लोग समझ गए होंगे आर्थिक विकास और आर्थिक समृद्धि क्या होता है, इसमें क्या डिफरेंस होता है। आप अपने जो फैमिली वाला एग्जाम्पल है उसको ध्यान रखें। ओके, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इंक्लूसिव डेवलपमेंट, समावेशी विकास। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है समावेशी विकास, और लास्ट में मैं आपको ऐसा अप्रोच दूंगा, इन सारी चीज़ों को एक साथ बताऊंगा जिससे आप एक दूसरे को कंपेयर कर पाएंगे। अभी मैं सिंगल सिंगल बता रहा हूँ, जैसे अभी मैंने आपको इकोनॉमिक ग्रोथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में बताया, अब मैं सिर्फ आपको इंक्लूसिव डेवलपमेंट के बारे में बता रहा हूँ, फिर इसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में बताऊंगा, फिर इसके बाद लास्ट में मैं आपको सब चारों को एक साथ बताऊंगा जिससे आप एक दूसरे को कंपेयर कर पाएंगे। वहां पर आपके जो सारे डाउट्स हैं वो एक साथ में क्लियर होंगे। ओके, चलिए यहाँ पर हम देखते हैं। देखिए इंक्लूसिव डेवलपमेंट, आखिर हम इंक्लूसिव डेवलपमेंट यानी कि समावेशी विकास किसे बोलेंगे? तो जो समावेशी विकास है उसके दो पहलू होते हैं। ओके, उसका एक पहलू होता है डेवलपमेंट ऑफ ऑल, मतलब सबका विकास। इसको अगर हम हिंदी में लिखेंगे तो इसका मतलब होता है सबका विकास। और दूसरा पहलू इसका होता है डेवलपमेंट ऑफ ऑल एस्पेक्ट, मतलब चौतरफा विकास। इसका देखिए मैं अच्छे से अभी आपको बताता भी हूँ। चौतरफा विकास, देखिए सबका विकास का मतलब क्या है? डेवलपमेंट ऑफ ऑल का मतलब है कि समाज में सभी का विकास हो, जैसे कि स्त्री, पुरुष और अमीर गरीब, इन सब का विकास हो। ओके, ऐसा नहीं होना चाहिए सिर्फ जो पुरुष हैं उनका विकास हो रहा है और स्त्रियों का नहीं हो रहा है, या फिर अमीर लोग हैं उनका विकास हो रहा है, गरीबों का नहीं हो रहा है, तो हम इसे इंक्लूसिव डेवलपमेंट नहीं बोलेंगे। ओके, और ये किस किस पर आधारित है? ये न्याय के सिद्धांत पर आधारित है। न्याय के सिद्धांत पर आधारित क्यों है? क्योंकि इसमें हम सभी की बात कर रहे हैं, इसमें हम किसी के साथ भेदभाव नहीं कर रहे हैं। जब हम किसी के साथ भेदभाव नहीं करते हैं तो वो क्या होता है? न्याय के सिद्धांत पर आधारित होता है। इसमें हम देख रहे हैं कोई भी जेंडर हो, अमीर हो, गरीब हो, किसी भी तरह का हो, सभी का विकास होना चाहिए, हम किसी को भी छोड़ नहीं रहे हैं। ओके, तो इसी को कहते हैं सबका विकास। और चौतरफा विकास का मतलब क्या है? ओके, तो आप लोग सोच रहे होंगे जब यहाँ पर सभी की हमने इंक्लूड कर लिया तो ये चौतरफा विकास क्या है आखिर? देखिए यहाँ पर जो हम विकास की बात कर रहे हैं ये कौन सा है? आर्थिक विकास है। ओके, अब देखिए चौतरफा विकास का मतलब होता है कि हर चीज में विकास होना चाहिए, यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होना चाहिए, सोशल डेवलपमेंट भी होना चाहिए, पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी होना चाहिए, कल्चरल डेवलपमेंट भी होना चाहिए। देखिए इन चारों डेवलपमेंट के बारे में आपको बताता हूँ। इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मतलब होता है आर्थिक विकास, आर्थिक विकास। ओके, आप लोग भी नोट कर लीजिए, आप लोग एक बुक बना लीजिए, उस पर अच्छे से लिखते जाइए जिससे आपकी ये सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। सोशल डेवलपमेंट का मतलब होता है सामाजिक विकास, सामाजिक विकास। और पॉलिटिकल डेवलपमेंट का मतलब होता है राजनीतिक विकास, राजनीतिक विकास, ओके। और जो कल्चरल डेवलपमेंट मतलब होता है इसका सांस्कृतिक विकास, सांस्कृतिक विकास। अब देखिए आर्थिक विकास का मतलब क्या है? आर्थिक विकास का मतलब है जो हमारे यहाँ जो बेरोजगारी है, बेरोजगारी है इसमें कमी आए, तो इसका क्या मतलब है? सभी की आय बढ़े, ओके। जब सभी की आय बढ़ेगी तो हम इसे क्या बोलेंगे? आर्थिक विकास बोलेंगे। अगर सभी की आय में वृद्धि होगी तो हम इसे क्या बोलेंगे? आर्थिक विकास बोलेंगे। जैसे कि सभी वर्ग हैं उनकी आय बढ़ रही है तो हम इसे बोलेंगे आर्थिक विकास। तो, तो हम सामाजिक विकास कैसे बोलेंगे? सामाजिक विकास का मतलब होता है कि समाज में भेदभाव कम हो, हम किसी से भेदभाव ना करें, ओके। जो भेदभाव है वो कम हो, जो जातिवाद है वो कम हो, ओके। इसी तरह जो धर्म है, धर्म के प्रति जो कट्टरता है वो कम हो। जब ये सारी चीजें कम होंगी तब हम उसे क्या कहेंगे? सामाजिक विकास। यानी कि सभी को जब हम समान अधिकार देंगे तब हम इसे बोलेंगे सामाजिक विकास, ओके। जैसे समाज में आप लोग देखते हैं आज भी काफी भेदभाव होता है, जैसे जो निचली जातियां होती हैं, एस सी एस टी होती हैं, उन्हें कई जगह पर मंदिरों में प्रवेश नहीं दिया जाता है, कई जगह पर उन्हें जाने नहीं दिया जाता है, बहुत सी चीज़ों से उन्हें दूर रखा जाता है। तो इस तरह की जो जातिगत भेदभाव होता है, जैसे उन्हें खाना नहीं दिया जाता है, जैसे कि सभी के साथ में बैठाल के नहीं खिलाया जाता है, पानी जिन बर्तनों में वो खाते हैं उन बर्तनों में दूसरों को नहीं खिलाया जाता है, तो ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये गलत है, ओके। तो इन चीज़ों को हमें क्या करना है? समाप्त करना है, खत्म करना है। जिस दिन ये खत्म होंगी तब हम इसे क्या बोलेंगे? सामाजिक विकास बोलेंगे। और ये सारी चीज़ें हल्के हल्के ही खत्म होती हैं, ओके। और इसी के साथ में राजनीतिक विकास क्या बोलेंगे? देखिए हम लोगों ने यहाँ पर देखिए अगर समाज में सभी की आय बढ़ रही है तो हम इसे बोलेंगे आर्थिक विकास बोलेंगे। अगर समाज में भेदभाव, जातिगत भेदभाव कम हो रहा है, धार्मिक भेदभाव कम हो रहा है, तब हम इसे क्या कहेंगे? सामाजिक विकास बोलेंगे, ओके। और इसमें महिलाओं को अधिकार दिए जाते हैं, ओके। जैसे महिलाओं के, जैसे कि उन्हें, जैसे कि वो पर्दा प्रथा है उसका परित्याग करना, सती प्रथा है उसका परित्याग करना, तो महिला उत्थान की यहाँ पर बात की जाती है, वो भी इसमें इंक्लूड है सामाजिक विकास में। राजनीतिक विकास कैसे कहेंगे? राजनीतिक विकास का मतलब है राजनीति में भागीदारी, इसमें बात की जाती है भागीदारी से। जो भागीदारी है वो सभी की सुनिश्चित हो, ऐसा नहीं है। इसमें देखिए आप लोग देखेंगे राजनीति में महिलाओं की हिस्सेदारी काफी कम है।
अगर महिलाएं भी राजनीति में पहुंचेंगी तो अगर ऐसा होता है तो हम इसे बोलेंगे राजनीतिक विकास। जो एस सी एस टी वर्ग है, ओ बी सी वर्ग है, समाज के जो सभी तबके हैं, उन्हें राजनीति में जाने का मौका मिलेगा, उन्हें राजनीति में जाने जाकर के वो अपनी भागीदारी दिखाएंगे, तब हम इसे बोलेंगे राजनीतिक विकास। इसी के लिए, इसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आप लोग देखेंगे हमने जो पंचायती राज में महिलाओं के लिए आरक्षण दिया है और सभी वर्गों के लिए आरक्षण दिया है। अगर आप देखेंगे लोकसभा हो गया, विधानसभा हो गया, यहाँ पर सभी की जो सीटें हैं वो आरक्षित हैं। ओके, क्यों? क्योंकि अगर हम राजनीतिक विकास नहीं करेंगे, अगर हम इस लक्ष्य को छोड़ देंगे तो हम क्या इंक्लूसिव डेवलपमेंट को प्राप्त कर सकते हैं? नहीं प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, अब हमने यहाँ पर देख लिया राजनीतिक विकास। सांस्कृतिक विकास हम किसे बोलेंगे? सांस्कृतिक विकास हम उसे बोलेंगे जैसे कि मान लीजिए किसी भी संस्कृति को विलुप्त नहीं करना है, उसका संरक्षण होना चाहिए। ऐसा नहीं है हम भारतीय संस्कृति का परित्याग करके और दूसरी संस्कृतियों का उत्थान करें। जैसे कि मान लेते हैं कोई आदिवासी है, आदिवासी है, इसकी संस्कृति है, ओके, जैसे कि मान लेते हैं कि जंगलों में कुछ आदिवासी रहते हैं, ऐसा नहीं है उनकी जो संस्कृति है, जैसे कि वो अगर किसी को कुछ करते हैं उसके साथ में वो जैसी संस्कृति अपनी अपनाते हैं, हम उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं, उसका भी विकास होना चाहिए, उनको संरक्षण मिलना चाहिए। तो इसे क्या बोलेंगे हम? सांस्कृतिक विकास बोलेंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए हम कुछ संस्कृति है उनको वो नष्ट करते जा रहे हैं, उनको भूलते जा रहे हैं, तो हम इसे क्या कहेंगे? सांस्कृतिक विकास नहीं कहेंगे। अगर ऐसा होता है तो क्या होगा? समावेशी विकास के लक्ष्य को हम कभी भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आप लोग अपनी अपनी संस्कृति को संरक्षित करिए, अपनी भाषा को संरक्षित करिए, आपके यहाँ जो परंपराएं चलती हैं उन्हें संरक्षित करिए, लेकिन ऐसी परंपराओं का त्याग कीजिए जो महिलाओं के विरुद्ध हो या फिर जो, जो अनैतिक हो। ओके, जो अनैतिक नहीं है ऐसी हमारी जो संस्कृति है उसको अपनाइए, उसको आगे बढ़ाइए, तो हम उसे क्या कहेंगे? सांस्कृतिक विकास कहेंगे। ओके, तो आपको यहाँ पर समझ में आ गया कि आर्थिक विकास क्या है। अगर समाज में सभी की आय बढ़ रही है तो उसे हम आर्थिक विकास बोलेंगे। सामाजिक विकास क्या है? जो भेदभाव है समाज में वो कम हो तो हम उसे क्या बोलेंगे? सामाजिक विकास बोलेंगे। राजनीति में सभी, सभी का पार्टिसिपेशन हो, भागीदारी बढ़े तो हम उसे राजनीतिक विकास बोलेंगे। हम सांस्कृतिक विकास कैसे बोलेंगे? जब संस्कृति, जो हमारी संस्कृति है उसे संरक्षण दिया जाए और उसको आगे बढ़ाया जाए तब हम उसे क्या बोलेंगे? सांस्कृतिक विकास बोलेंगे। देखिए, अगर हम इसको अच्छे से देखना चाहते हैं कि हम सभी वर्गों को क्यों उठाना चाहते हैं, ओके, सभी वर्गों को हम क्यों उठाना चाहते हैं, इसको अगर समझना चाहते हैं तो इस कहानी को अच्छे से सुनिए तो आप लोग अच्छे से समझ जाएंगे कि हमें, हम हर किसी को, एक छोटे से आदिवासी हैं उनको भी क्यों उठाना चाहते हैं। देखिए, यहाँ पर जो जॉन रॉल्स हैं ये काफ़ी अच्छे व्यक्ति हैं, अर्थशास्त्री, इन्होंने बहुत अच्छी बात कही थी। इनकी देखिए मैं एक स्टोरी सुनाता हूँ। जो जॉन रॉल्स हैं इन्होंने कहा था कि एक देश उतना ही सशक्त होता है। ओके, इनकी अच्छे से स्टोरी सुनिए। एक देश उतना ही सशक्त हो सकता है जितना कि सबसे कमजोर वर्ग, उस देश का जो सबसे कमजोर वर्ग जितना सशक्त होगा वो देश उतना ही सशक्त होगा। कैसे? उन्होंने एक, एक एग्जाम्पल दिया था लोहे की जंजीर का। देखिए मानिए एक जंजीर होती है, जो लोहे की जंजीरें होती हैं वो क्या होती हैं, वो कई सारी इस तरह से आप देख सकते हैं चैन से मिलकर बनी होती हैं। तो ये समझिए कि जो एक चैन है इसकी, ये एक वर्ग है। ओके, कई खंडों में विभाजित होती है, तो कई खंडों से मिलकर के एक चैन का निर्माण होता है। तो देखिए इनको मानिए एक वर्ग, जैसे एक वर्ग मानते हैं कि जैसे कि उच्च तबका हो गया, निम्न तबका हो गया, इन सभी को हम एक वर्ग मानते हैं। ओके, और एक वर्ग है, ये भी एक वर्ग है। अब देखिए इन्होंने कहा एक जंजीर है, ये काफ़ी सशक्त है, जो ये वाले वर्ग हैं मैं यहाँ पर हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, ये मानते हैं बहुत स्ट्रांग है, बहुत मजबूत है, लेकिन ये क्या है, ये कम मजबूत है। अब हम इस जंजीर का उपयोग करेंगे, अगर हम इसे इधर से और इधर बांध के इसको खींचेंगे तो क्या होगा, ये कितने भी स्ट्रांग हो, इधर वाले ये कितने भी स्ट्रांग हो, ये जंजीर यहाँ से क्या कर जाएगी, ब्रेक कर जाएगी, यहाँ से ये टूट जाएगी। क्यों टूट जाएगी? क्योंकि ये वाली जो इसका जो खंड है ये वाला स्ट्रांग नहीं है ना, तो ये जंजीर यहाँ से टूट जाएगी। तो ये जंजीर क्या अपना प्रॉपर वर्क कर पा रही है, नहीं कर पा रही है। क्यों? क्योंकि ये तो बहुत स्ट्रांग है लेकिन एक स्ट्रांग नहीं है। इसी तरह समझिए समाज के और वर्ग हैं वो काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन अगर समाज का एक वर्ग है ये स्ट्रांग नहीं है तो क्या होगा, वो समाज टूट जाएगा वहाँ से। और अगर समाज टूटेगा तो यहाँ पर सांप्रदायिकता फैलेगी और सारी चीज़ें फैलती जाएंगी। ओके, तो इससे क्या होगा, अव्यवस्था उत्पन्न होगी, अव्यवस्था उत्पन्न होगी तो विकास में बाधाएं आएंगी, विकास में बाधाएं आएंगी। तो हम समावेशी विकास को कैसे प्राप्त कर सकते हैं? समावेशी विकास का मतलब है कि सबका विकास और चौतरफा विकास। ओके, तो यहाँ पर आप समझ गए, अगर आपसे कोई पूछता है, मैं आपसे पूछता हूँ कि समावेशी विकास क्या है, तो आपको कहना है समावेशी विकास है जब हम सभी के विकास की बात करते हैं और जो विकास है वो चौतरफा विकास होना चाहिए, यानी कि विकास सभी क्षेत्रों में होना चाहिए, ना केवल आर्थिक क्षेत्र में बल्कि सामाजिक विकास भी होना चाहिए, राजनीतिक विकास होना चाहिए, सांस्कृतिक विकास भी होना चाहिए। जब ये सारे विकास होंगे तब हम इसे क्या बोलेंगे, चौतरफा विकास बोलेंगे। ओके, तो आप लोग इंक्लूसिव डेवलपमेंट को भी समझ गए। अब देखिए जब हमने इंक्लूसिव डेवलपमेंट के बारे में बाद हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि सतत विकास की बात की। ओके, हमने बात की सतत विकास की। अब देखिए यहाँ पर हमने सतत विकास की बात की, हमने कहा ना केवल हमें विकास करना है बल्कि हमें सतत विकास करना है। सतत विकास का मतलब क्या है कि ऐसा नहीं है आज हमने बहुत विकास कर लिया, ओके, और बाद में क्या हुआ, विकास के लिए हम हमारे पास संसाधन ही नहीं बचे। ओके, तो जो ग्राफ है वो ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि अगर जो विकास है उसका ग्राफ इस तरह का है, हमेशा इस तरह से चलता रहे।
तो हम इसे क्या बोलेंगे, सतत विकास। ओके, तो इस तरह का ग्राफ नहीं होना चाहिए। मान लेते हैं इस तरह का ग्राफ है, पहले हमने बहुत विकास किया दस सालों तक, दस साल के बाद हमारे देश की कंडीशन है वो एकदम बेकार होने लगी, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि जो, सॉरी मेरी ये बैटरी यहाँ पर डाउन होने जा रही है, इसलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करने जा रहा हूँ। अभी मैं अभी इस वक्त गांव में रह रहा हूँ क्योंकि मैं अपनी सिटी से आ गया था कोरोना की वजह से, तो यहाँ पर लाइट नहीं आ रही है, तो अभी इसको यहाँ पर मैं ब्रेक कर देता हूँ और नेक्स्ट यहाँ पर इसको स्टार्ट करूँगा। ओके।